हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई भी बेहतर चल रही होगी। बच्चों, जैसा कि Mp Board में अभी चल रहा है अभ्यास प्रश्न पत्र का सल्यूशन, मतलब आपका एक प्रकार से प्रैक्टिस सेट कराया जा रहा है और दो सेट है। इसी को मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लेन करने वाला हूँ और आपके लिए एक दिशा निर्देश है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम अब आपका भैया मान लीजिए कितना दिन बचा है, आज है आपका 10 तारीख और इसके बाद मात्र आपके पास 20 दिन बचे गए Mp Board वाले बच्चों के लिए। और इस स्थिति में अब आपको क्या करना है, सबके मन में डाउट है। और अभी जो आप लोग कर रहे हो, यदि खुद ढूँढने लग जाओ, चाहे आप फिजिक्स की बात करो, चाहे आप केमिस्ट्री की बात करो, है ना, और चाहे आप मैथमेटिक्स की बात करो, मैं तीन चीज़ों का एनालिसिस किया, यदि आप खुद ढूँढने लग जाओ तो खुद आपको लगेगा कि क्वेश्चन कहाँ से उठा के दे रहा है। खास तौर से तो उन सभी बच्चों के लिए जो कि प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई कर रहे हैं। जैसे बहुत सारे बच्चे, वैसे भी गवर्नमेंट में कितने बच्चे पढ़ते हैं आप देख लो, गवर्नमेंट से ज़्यादा प्राइवेट, यदि किसी शहर में चल जाओ तो 10 प्राइवेट स्कूल मिलेंगे और कहीं गवर्नमेंट की बात करें तो एक गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट और प्राइवेट में लगभग 40 और 60 का रेशियो रहता है। तो प्राइवेट में बच्चे क्या है, अभी भी अपने हिसाब से तैयारी कर रहे हैं, वो एनालिसिस नहीं कर रहे हैं। तो आज थोड़ा सा आप लोगों को लास्ट तक देखना है वीडियो। सबसे पहले बात कर लेते हैं बच्चों की पेपर जो इस साल का लेंथ है ना, मतलब एक प्रकार से कितना हार्ड आ सकता है, कितना इजी आ सकता है, उस पर हम बात करें तो हमेशा पेपर जो आपका बनता है तो 40% हार्ड रहता है, 20% इजी और 20% मतलब मीडियम क्वेश्चन रहता है। लेकिन अभी जो प्री बोर्ड चल रहा है, यानी आपका जो अभ्यास प्रश्न पत्र दिया जा रहा है, यदि आप ढूँढने लग जाओ तो आपको ऐसे कुछ ऑब्जेक्टिव मिलेंगे जो आज से पहले 10 साल में कभी नहीं पूछा गया है। मतलब ना तो आपको परीक्षा बोध में, ना तो आपको परीक्षा अध्ययन में, ना तो किसी भी सैंपल पेपर में कहीं भी ऑब्जेक्टिव नहीं मिल सकता, ना तो बुक के लास्ट में। अब यहाँ से डाउट होगा कि सर अब हम करें तो करें क्या, कैसे करें। वास्तविक रूप से यदि पिछले साल का आप एनालिसिस करोगे, पिछले साल 4 सेट में हुआ था और 4 सेट में बच्चों कुछ हद तक ठीक ठाक क्वेश्चन रहते थे। मतलब यदि 28 नंबर का ऑब्जेक्टिव है तो उसमें आसानी से आप 20 नंबर का ऑब्जेक्टिव कर सकते हो। लेकिन इस साल का ऑब्जेक्टिव मैं खुद देखता हूं कि फिजिक्स का अभी सेट बी में सॉल्व कर रहा था तो कई ऐसे क्वेश्चन थे जो मैं कभी पढ़ाया ही नहीं, ऐसे क्वेश्चन भी दे देता है, मतलब एकदम डीप में निचोड़ बीच का पॉइंट। ऐसे इलेवेंथ का ही मतलब फिजिक्स का केमिस्ट्री का मैं देख रहा था, बिल्कुल पॉइंट दे रहा है। अब ऐसी स्थिति में क्या होगा, अब आप सोचते होगे कि सर हमारा रिजल्ट गिरेगा, ऐसा नहीं है, पूरे ऑल ओवर एमपी का रिजल्ट गिरेगा, केवल आप बस का नहीं कि सर अब क्या करें यदि हमारा रिजल्ट गिर जाएगा तो क्या, ऐसा नहीं, सबका रिजल्ट गिरेगा। अब सबका कैसे रिजल्ट गिरेगा, जैसे मैं बात करता हूँ कि जो विधिवत पढ़ाई कर रहा है, 100% पूरा कोर्स सिलेबस कर रहा है, ठीक है, उसी से पूरा का पूरा बनेगा। बाकी जो रिजल्ट है अभी जो हाफ ईयरली हुआ था उसमें से 40% से भी कम बच्चे पास हुए थे।
चालीस परसेंट से कम बच्चे पास हुए थे, इसलिए अभी आपका देखिएगा पंद्रह तारीख के बाद रिमीडियल क्लास चलेगा। अब गवर्नमेंट स्कूल में कैसे पढ़ाई होता है, कुछ जगह तो बिल्कुल टीचर की कमी रहती है, लेकिन वहाँ पर भी रिमीडियल क्लास चलाया जाएगा और इससे कुछ होने वाला नहीं, सुधार नहीं होने वाला, क्योंकि भाई साहब आप तो उस स्थिति से गुजरे हो जो आप पूरा साल चलाया है। लेकिन अब आप लोगों से एक चीज़ मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि बच्चों हमारे चैनल में आप लोगों को एकदम विधिवत टॉपिक बाइज टॉपिक्स पूरा कंप्लीट कोर्स कराया गया है। और यदि मैं आपसे कह दूं कि दो घंटे लगातार आप देख लो तो पाँच छः टॉपिक आसानी से हो जाता है। क्वेश्चन भी प्रोवाइड कराए गए हैं, उन प्रश्नों को भी पढ़ना है। अब ऑब्जेक्टिव के लिए मैं तह तक जाने की कोशिश करूंगा। फिजिक्स केमिस्ट्री में मुख्य रूप से मैं ध्यान दूंगा कि ऑब्जेक्टिव एकदम डीप से डीप, और मैं ये भी गारंटी नहीं ले सकता भाई साहब कि जो पढ़ाऊँ तो आएगा। कोई टीचर यदि इस बार वादा भी कर देना कि हंड्रेड परसेंट ये वादा है यहीं से ऑब्जेक्टिव आएगा, तो ये गलत है। क्यों? क्योंकि हर एक पॉइंट को यदि हम पकड़ें, हर एक पैराग्राफ में दो ऑब्जेक्टिव तैयार करें, तो एक चैप्टर से डेढ़ सौ ऑब्जेक्टिव हो जाएंगे। और ऐसे ऑब्जेक्टिव में कोई बच्चा पढ़ ही नहीं पाएगा। अब रिक्त स्थान ऐसा दे देता है कि लो भैया समतल चादर कहा गया था कि समतल चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता उसके दूरी पर निर्भर नहीं करता। लो भाई ऐसा क्वेश्चन है तो कभी आज तक नहीं पूछा गया था। आप जो अच्छी स्थिति पर दूरी पर निर्भर करता है, निरक्षीय स्थिति पर दूरी पर निर्भर करता है, ठीक है, किसी गोले के केंद्र से बाहर हम कितना दूरी तक ले उस पर भी दूरी निर्भर करता है, बिंदु आवेश के कारण तीव्रता दूरी पर निर्भर करता है। लेकिन बोल दिया गया था किसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एक समान आवेशित किसके कारण, मतलब खाली स्थान दे दिया था भाई, ऐसा क्वेश्चन। तो वहां पर केवल समतल चादर था, एक समान आवेशित समतल चादर के कारण जो तीव्रता निकल कर आती है वो दूरी पर निर्भर नहीं करती। ऐसा क्वेश्चन जो कभी पूछे नहीं गया था। और अब आप लोग क्या सोच रहे हो भाई साहब, आप लोगों का तो मैं बता दूं कि Mp Board में अधिकांश बच्चे फेल क्यों होते हैं, जानते हैं क्यों? क्योंकि जब एक टीचर जो है, जैसे हम जैसे लोग टीचर जो है, आपको मई से पढ़ाते हैं, मई से पूरा विधिवत टॉपिक बाय टॉपिक कराते हैं, बच्चों इसको पढ़ते चलो, इसको पढ़ते चलो, पूरा सिलेबस कराते हैं। लेकिन आप लोग पेपर के टाइम पे केवल यूट्यूब पे वही चीज़ सोचते हो कि केवल ये क्वेश्चन मिल जाए और आप पचास पेपर पा जाओगे ना। आज के डेट में देख लो यूट्यूब पे आप डाल देना कितने पेपर मिल जाएंगे। अभी तो एग्जाम चल रहा है, चलिए अभी तो रियल पेपर आ रहा है तो रियल पेपर सब लोग डाल रहे हैं, हम भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दिए हैं। लेकिन जब आपका एग्जाम के पहले कम से कम हम लोग तो मॉडल स्वरूप प्रोवाइड करते हैं, आपको कह दिया जाएगा यही रियल पेपर है, लो भैया आ जाओ, परेशान हो जाओ। तो आप लोग इधर उधर ना भटकें, स्ट्रेटजी बनाएं कि अब हमको क्या करना है। अभी आप गवर्नमेंट स्कूल का त्रैमासिक का पेपर उठाओ, अर्धवार्षिक का पेपर उठाओ, दो सेट ये हो गया, सेट ए और बी दोनों उठाना, क्योंकि वहाँ पे दो दो सेट हो जाएंगे तो शायद क्वेश्चन ज़्यादा हो जाएगा। दूसरा हो जाएगा बच्चों आपका ये जो प्री बोर्ड का दो दो सेट हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़। अब इतना कर लोगे, दो हज़ार तेईस का प्रश्न पत्र उठा लो तो पांच प्रश्न पत्र हो जाएंगे, ठीक है। जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना, जो क्वेश्चन आ रहे हैं हमारे द्वारा जो चार सेट मॉडल सेट दिया गया है, जिसमें बीस रुपए का मात्र चार्ज लगता था, उससे सारे क्वेश्चन बैठ रहे हैं। ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन मिस, आप लोग खुद एनालिसिस करके देखना, जितने मैंने क्वेश्चन दिया है वो सारे क्वेश्चन बैठ रहे हैं।
दूसरी बात, अब आप लोगों को भाई साहब इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। अब आप स्ट्रेटजी बना लो कि भाई साहब हमें यूट्यूब पे केवल एक घंटे या डेढ़ घंटे समय देना है, ज़्यादा समय नहीं देना है और तन मन धन के साथ मेहनत करना है। बच्चों मैं आपसे बता देना चाहता हूं कि यदि जो बच्चा केवल और केवल यूट्यूब के चक्कर में रहेगा, यूट्यूब का मतलब ये होता है कि जो आप सिर्फ और सिर्फ सोचते हैं कि मात्र इतना पढ़ लें ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, ज़्यादा काम कुछ नहीं चलने वाला। क्योंकि इस बार ना पेपर ऐसा आएगा बच्चों, इस बार ऐसा आएगा कि आप उम्मीद नहीं कर रखे होंगे, ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा। अभी आप न्यूमेरिकल क्वेश्चन देख लो, जो कभी नहीं पूछा गया ऐसा न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ गया। अब कुछ बच्चे कहते हैं सर सोल्यूशन कराओगे, मैं उसी टाइप के क्वेश्चन आपको कराऊंगा, प्रोवाइड कराऊंगा, ऐसा नहीं है। बट इसमें क्या है बच्चों, एक छोटा सा रिस्पॉन्स रहता है आप लोगों को, छोटा छोटा सा सपोर्ट चाहिए होता है आपको, है ना। थोड़ा सा यदि सपोर्ट करते हैं तो हम आपके लिए निरंतर मेहनत करते हैं। और हर वर्ष भी पिछले जितने साल से हैं जिस एनालिसिस करके हम आप लोगों को, जैसे आप लोगों को अब न्यूमेरिकल क्वेश्चन ढूंढना है, आपको ढूंढने की जरूरत नहीं है, उसी टाइप का क्वेश्चन करा दूंगा, ऐसे ही क्वेश्चन आता है। बस आप लोगों को मेहनत करने की जरूरत, थोड़ा बहुत तो मेहनत करना पड़ेगा भाई। और इन हिंदी हिंदी और इंग्लिश के बारे में भी हम बात करते हैं कि जैसे ग्रामर पोर्शन में पूरा कराता हूँ, और इंग्लिश का भी दो चार वीडियो ऐसा आएगा बच्चों जो कि जैसे सम एनी का प्रयोग है, सो दैट का प्रयोग है, मच मेनी का प्रयोग, ये सारा चीज़ हम आपको प्रोवाइड करेंगे। लेकिन इसके पहले मैं आपको एक छोटा सा रिस्पॉन्स देता हूं बच्चों कि आप अपने माँ बाप के सपनों को पूरा करने के लिए समय का कद्र करते हुए अब मेहनत करना शुरू कर देना। पेपर अभी जो अभ्यास प्रश्न पत्र चल रहा है और जितने भी अभ्यास प्रश्न पत्र में क्वेश्चन है उन सबको तैयार करना है, ऐसा नहीं है। अब आप कहोगे सर गवर्नमेंट ने, हाँ हाँ बिल्कुल मैं बताता हूँ, पिछले साल चार सेट दिया था, चार सेट में आपकी लगभग पच्चीस से तीस परसेंट फंसे थे, पच्चीस से तीस परसेंट बहुत है। अब कुछ बच्चे 2023 का मॉडल सेट तैयार कर रहे हैं, हो सकता है किसी जगह 2024 का चार सेट ना दे, दो सेट ना देकर 2023 का मॉडल, क्योंकि बहुत सारे बच्चे भेज रहे हैं ना 2023 का मॉडल सेट, उससे आप लोग थोड़ा बहुत तैयार कर सकते हैं। मैं भी क्वेश्चन छांट कर कराऊंगा, बिल्कुल आप इस बात का टेंशन ना लें। और जितना ऑब्जेक्टिव तो भाई साहब मैं बताता हूं कि जितना हो सके, जितना आपके पास सोर्स उपलब्ध हो, जितना सोर्स उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई करो, ठीक है। तो फिलहाल इसीलिए मैं आपसे थोड़ा सा चर्चा यहाँ पर करने आया था बच्चों। बाकी आप डीमोटिवेट मत होना, बेहतर से बेहतर मेहनत करें। अभी आपके पास 20 दिन है, आखिरी समय में जो एफर्ट लगाता है वही बंदा जीत जाता है और आप भी एक बेहतर रूप से रिजल्ट लाओगे। लेकिन उसके लिए आप 20 दिन एक कमरे में बंद करके एकदम ऐसा अपने शरीर को बना लो कि भाई साहब यही आखिरी दिन है, वो दिन है जिसके सापेक्ष हम कुछ अच्छा चीज़ अचीव कर पाते हैं। मतलब 20 दिन का जो मेहनत है ना, पूरे 6 महीना का मेहनत कहलाएगा। तो ये 20 दिन आप कितना ताबड़तोड़ मेहनत करते हैं, लगा दो भैया 15 घंटे, 16 घंटे, 17 घंटे, जितना आपको लगाना है। हमको इससे पहले कम में रुकना ही नहीं है, डेफिनेट उतना परसेंट आएगा, ये मैं वादा करता हूँ। इतना आप एफर्ट लगाना बस सीख जाओ, ओके। तो आप लोग जानते होंगे बच्चों, मैं अपने घर के ही यहाँ पे शूट कर लिया करता हूँ जब ये चीज़ें मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना पड़ता है। और ये मेरा घर है, आप देख पा रहे हो, अभी पुताई तक नहीं है क्योंकि यूट्यूब से इनकम उतना है नहीं, खर्च पर चलता है, घर भी अधूरा है, ठीक है। आप लोग सपोर्ट ही नहीं करते हो तो ये घर हमारा अधूरा बना रह गया है। चलो अभी पूरा हो जाएगा धीरे धीरे, क्योंकि यूट्यूब पे इनकम भी उतना ज़्यादा नहीं। कुछ बच्चे कहते हैं सर अब आप नोट्स सौ रुपये में दे रहे हो, सर फ्री में दे दो।
मेरे बच्चों आपको बता देता हूँ कि जब एक वीडियो में पाँच हज़ार व्यू आ जाते हैं तब एक डॉलर बनता है, मतलब अस्सी रुपये, और उसके पीछे चार घंटे का मेहनत। और आप लोग सपोर्ट करते नहीं तो कितना व्यू जाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन डालो तो फिर एक दो हज़ार आ जाते हैं, नहीं तो दो सौ व्यूज। अब दो सौ व्यूज में कहाँ पैसे बनते हैं, लेकिन फिर भी निस्वार्थ भाव से मेहनत करता हूँ, निस्वार्थ भाव से। मैं केवल उसी चीज़ का पैसा लेता हूँ जैसे नोट्स वगैरह है, बाकी पैसा नहीं मांगता, डिमांड नहीं करता। पढ़ाने के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाता हूँ, जितना हो सके कि जब तक क्षमता रहेगा, जब तक रुतबा रहेगा, जब तक यूट्यूब से खर्चा मिलता रहेगा, तब तक फ्री पढ़ाता रहूँगा। और जिस दिन से यूट्यूब से दो रुपये कम हो जाएंगे बच्चों, उस दिन तो कोई भी यार फ्री में नहीं पढ़ाएगा, सबके घर में घर और परिवार रहता है। तो निस्वार्थ भाव से पढ़ाने का काम आज मैं पाँच साल हो गए यूट्यूब पे पढ़ाते, पाँच साल हो गए पूरे पूरे, पाँच साल से ऊपर ही हो गए, लेकिन पाँच साल रेगुलर पाँच साल बैच निकाल दिया यूट्यूब पे, और बच्चे बढ़िया रिजल्ट लाए। अब इस साल आपकी बारी है, ओके ठीक है बच्चों। तो फिलहाल जय हिंद, वंदे मातरम। एक चीज़ एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि जिसको भी नोट्स लेना हो तो कांटेक्ट कर लेना, हर वीडियो में नंबर दे देता हूँ, आज नंबर नहीं बताऊँगा क्योंकि अब कम समय है भाई, तो नोट्स एक प्रॉपर रूप से और छोटा सा अमाउंट लगता है यार, हंड्रेड रुपीज़, वो एक गुरु दक्षिणा होता है, और जिससे हम कहीं ना कहीं अपने पीछे भी तो जो टीम है, जो थोड़ा बहुत भाई इतना यदि लिखना होता तो थोड़ी भी एक छोटी सी टीम तो रखनी पड़ती है, नोट्स तैयार करवाना, तो इसके लिए थोड़ा सा अमाउंट निकालना पड़ता है। ओके, टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा Shiv Coaching Classes के नाम से। जय हिंद, वंदे मातरम।